Hello, greetings to all of you, welcome to Unacademy. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोपहर के 12 बज चुके हैं, हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार सेशन के साथ। भाई साहब, जितने लोग चैनल पे नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सकें। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाइए, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके अपने परिवार lets crack defence exam के एक बहुत ही important session the GS postmortem series. आ जाओ भाई, तो ऑफिसर्स हाउस द जोश, आ जाइए। अमल नायब, ओके, प्रशांत, अनीश, अलीशान, प्रशांत, जल्दी जल्दी सब लोग आइए और जुड़िए ताकि फिर हम अपने सेशन को स्टार्ट कर सकें। भाई साहब, ये सेशन हमारा बहुत ही शानदार चल रहा है जिसका नाम है the GS Post Mortem Series. नाम से तो ऐसा लगता है पता नहीं किसका पोस्टमार्टम हो रहा है, लेकिन पोस्टमार्टम बेटा सिर्फ मरने वाले इंसान का ही नहीं होता है, एग्जाम का भी पोस्टमार्टम करना बहुत जरूरी है, क्योंकि पोस्टमार्टम के पीछे का जो मेन मकसद है वो ये है कि किसी भी चीज का कारण जानना। भाई हमारे स्टूडेंट्स हैं वो पढ़ाई करते हैं, पढ़ने के बाद भी कई बच्चे ऐसे हैं जो कि एग्जाम में असफल हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? क्योंकि बेटा उनको एग्जाम का सही पैटर्न नहीं मालूम है, एग्जाम में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है ये नहीं मालूम हो रहा, और इस वजह से क्या हो रहा है कि बच्चों को असफलता का चेहरा देखना पड़ रहा है। हमारे देश में जो बच्चे सीडीएस की तैयारी करते हैं उसमें से 90% तो वो बच्चे हैं जो बच्चों के पास वो बहुत ही फेमस एक महान किताब आती थी ना बेटा, हाँ जी, द पाथ फाइंडर, वो रख रखी है। हालांकि पाथ फाइंडर पढ़ने से बेटा मैं आपको सच बताऊं कि 2016 तक के पेपर तो हो जाएंगे, लेकिन 2016 के बाद के पेपर्स को पाथ फाइंडर से करना प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। और ये जो 2019 का पेपर है ये तो भाई साहब अग्नि परीक्षा है। भाई साहब बड़े बड़ों की हालत खराब हो गई थी CDS 1 2019 में, और इसीलिए आपको मालूम होना चाहिए कि ये एकमात्र ऐसा पेपर है सीडीएस के इतिहास में जिसमें सेक्शनल कट ऑफ 10 नंबर गई थी कि बच्चे पास तो हो गए लेकिन किसी के 10 नंबर, किसी के 12 नंबर, किसी के 15 नंबर। आपको मालूम है कि सीडीएस के एग्जाम में हर सेक्शन की जो सेक्शनल कट ऑफ होती है वो 20 नंबर होती है।
लेकिन ये एकमात्र ऐसा पेपर है जीएस में सीएस की कट, सेक्शनल कट ऑफ जो है 10 नंबर गई थी। तो आज हम पार्ट 3 पर पहुंच गए हैं, मतलब आज हम क्वेश्चन नंबर 61 से लेकर 90 तक करने हैं। और जैसा कि मैं आपको 2 दिन से बता रहा हूं कि इस पेपर में अगर आपके 30 मार्क्स आ जाते हैं, तो इस पेपर में अगर 30 नंबर आ जाते हैं तो समझ लो कि भाई साहब आप बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि इस पेपर में 30 नंबर लाना मुझे नहीं लगता कि आसान काम है। तो इस पेपर में 30 नंबर लाना भी एक टफ काम माना गया है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि पेशेंस रखो बच्चों, 120 में क्वेश्चन होते हैं, बहुत होते हैं। आपको 120 में से सिर्फ और सिर्फ अगर तुम बेटा ऑलमोस्ट 40 क्वेश्चन भी यहां पर सही करते हो तो आपका काम हो जाता है। याद रखिएगा कि एग्जाम में बेटा वही इंसान सॉलिड है जो इंसान एक्यूरेसी पे विश्वास रखता है। सोचो, एक दो सिनेरियो बताता हूं, 120 क्वेश्चन आए हैं, मान लो कि ये CDS 1 2019 का पेपर दे रहे हैं, दो बच्चे हैं, सुनिएगा, दो बच्चे हैं जो CDS 1 2021 का पेपर, 2019 का पेपर दे रहे हैं। एक बच्चा वो है जिसने 120 के 120 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, 120 के 120 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और इसने 40 क्वेश्चन सही किए और 80 क्वेश्चन गलत किए। दूसरा बच्चा है उसने सिर्फ और सिर्फ 40 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट किए हैं और 40 के 40 क्वेश्चन सही किए हैं। तो बताओ दोनों में ज्यादा बेहतर कौन है? ऑब्वियस सी बात है कि ये इंसान जो है वो ज्यादा सफल है, क्योंकि इसने 40 सही किए थे, 32 नंबर मिले, लेकिन 80 गलत भी तो कर दिए, सारे खत्म हो गए मार्क्स। इसीलिए बेटा मैं कहता हूं कि एग्जाम में पेशेंस रखो, पेशेंस रखो, आपको हमेशा अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे करने के लिए। क्रिकेट मैच में 50 ओवर का मैच होता है, 300 गेंदें होती हैं बेटा, 300 गेंदों में 50 गेंदें तो आपको अच्छी मिलेंगी ना खेलने के लिए। 50 गेंदों में अगर 50 चौके मारे जाएं तो 200 नंबर, 200 रन तो ऐसे ही बन गए, समझ रहे हो बेटा? हाँ जी। तो इसीलिए कहते हैं कि इंतजार करो, आसान चीज का इंतजार करो। तो 120 में से 40 क्वेश्चन तो आपको गारंटी मिल जाएंगे सही, लेकिन बच्चे प्रॉब्लम हमारे देश में यह है कि वो ज्यादा अटेम्प्ट करने के चक्कर में सब कुछ गलत करते हैं। तो आज भी क्वेश्चन बहुत टफ है बेटा, आराम से करिएगा धीरे धीरे, ठीक है। सेशन को लाइक और शेयर करो यार सब लोग, बहुत बढ़िया। तो देखिए, ये देखिए, कल भी मैंने आपसे कहा था think big, trust yourself and make it happen. तो बेटा याद रखिएगा कि हर इंसान को he has to think big. तो छोटा सोच रखने वाले का कोई फायदा नहीं है जीवन में। तो हमेशा बेटा बड़ा सोचो और खुद पर भरोसा रखो एंड मेक it happen, याद रखिएगा। तो लेकिन होता क्या है कि हमारे देश में लोगों के अंदर सेल्फ बिलीफ ही नहीं होता है। सर ये मुझसे नहीं होगा, अरे भाई क्यों नहीं होगा?
जब तुम एग्जाम के लिए एलिजिबल हो तो ये तुमसे ही होगा। तुम्हारे अंदर ये एटीट्यूड होना चाहिए कि सर अगर मुझसे नहीं हुआ तो किसी से नहीं होगा। ये एटीट्यूड अपने अंदर रख के चलो बच्चों, ये बहुत जरूरी है। और चलिए सबसे पहले मैं अपने बारे में आपको बता देता हूं। मेरा नाम है quasif ansari। मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस हो चुका है 10 साल से ज्यादा। मैं one of the top educators हूं अनअकैडमी प्लस पर। 2 लाख से ज्यादा बच्चे पढ़ा चुका हूं। खुद भी बहुत सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स निकाले हैं। मुझे ट्रूप्स ऑफ जीनियसेस का अवार्ड अनअकैडमी पे मिल चुका है। आप मुझे अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं। जीएस का कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना हो, polity, history, geography, economy, current affair, miscellaneous, सब कुछ मैं पढ़ाता हूं। <clears throat> तो let's crack CDS, AFCAT, CAPF with India's largest learning platform Unacademy. यहां पर आपको daily live classes, structured session plan, unlimited practice, unlimited access, India के top educators, dedicated doubt clearing sessions मिलते हैं। इसके लिए बेटा अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लो। मैंडेटरी ऐप है सभी के लिए जो एग्जाम की तैयारी करते हैं। वैसे मैं बता दूं कि अनअकैडमी बहुत सारी कैटेगरीज में है, आने वाले समय में और भी कैटेगरीज आपको मिलेंगी। आप देख सकते हैं अनअकैडमी में सारी क्लासेस लाइव होती हैं। एक सब्सक्रिप्शन लेना है, 3000 से ज्यादा कोर्सेज CDS, AFCAT, CAPF के आपको मिलते हैं। अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन की सबसे बड़ी खासियत यह है कि वो बिल्कुल कस्टमाइज्ड है। आप जिससे पढ़ना चाहते हैं उससे पढ़िए, जिससे नहीं पढ़ना चाहते उससे ना पढ़िए। एक कैटेगरी में आपको 100 से ज्यादा टीचर्स अनअकैडमी पे मिलते हैं। आप हमारे फ्री कंटेंट को अनलॉक कर सकते हैं। मेरा कोड है क्यू ए लाइव। इसके अलावा स्पेशल क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, क्विजेस दे सकते हैं। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है क्यू एंड ए अकेडमी। इससे जुड़ जाओ। इसमें 12,000 से ज्यादा बच्चे जुड़ चुके हैं। सारे अपडेट्स, नोटिफिकेशन, पीडीएफ यही मिलते हैं। और जो बच्चे CDS OTA 2021 की तैयारी कर रहे हैं बेटा, आपके लिए आ रहा आखिरी बैच एक्सपीडिशन CDS OTA 2021, ये लास्ट बैच है जो कि 15 सितंबर से लेकर के 12 नवंबर के बीच चलेगा। इस बैच में डॉक्टर अमित सिसोदिया इंग्लिश, मैं इसमें geography, history, economy, current affairs, Vishal sir polity, Reshma ma'am science और सुजीत सर मैथ्स पढ़ाने वाले हैं। फैंटास्टिक बैच है, ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए सब्सक्रिप्शन है 1, 3, 6, 12, 24। वैसे बेस्ट सब्सक्रिप्शन 12 और 24 महीने के हैं। कारण ये मैं बता रहा हूं क्योंकि 2022 का कैलेंडर आ चुका और सितंबर 2022 तक सारे पेपर हो जाएंगे, इसलिए कहूंगा कि 12 महीने का सब्सक्रिप्शन ले लो। और अगर ग्रेजुएशन में नए हो, 2023 वगैरह में पेपर देना है तो 24 महीने का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, ठीक है। शाम को 6 बजे प्रैक्टिस बैच में जरूर आया करिए। पोस्टमार्टम सीरीज चली रही है और मंथली करंट अफेयर्स फ्राइडे को दोपहर को 3:30 बजे। चलो भाई सब लोग आ गए, चलो भाई बहुत बढ़िया, लाइक और शेयर हो जाए सेशन, बहुत बढ़िया शुरू किया जाए, हरी झंडी दिखा दीजिए। और इस फ्राइडे को दोपहर 12 बजे मैं एक सेशन लेने वाला हूं, how to ace general studies in 60 days. 60 दिनों में जनरल स्टडीज की तैयारी कैसे करें, ये एक बहुत सॉलिड आज मेरा सेशन होने वाला है, याद रखिएगा। इस फ्राइडे को 12 बजे आइएगा जरूर, ठीक है। चलो भाई जल्दी जल्दी सारे लोग लाइक और शेयर कर दें ताकि बहुत मजा आने वाला है। चलो भाई जल्दी आ जाओ।
Fast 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 fast, जल्दी आ जाइए, जल्दी आ जाइए। चलिए भाई शुरू करते हैं सेशन को, लाइक और शेयर होते रहना चाहिए, बहुत मजा आने वाला है। चलिए शुरू किया जाए, लेट्स बिगिन। चलो भाई, तो पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरे पास जो है बेटा ए सीरीज है, ठीक है, हाँ जी। क्वेश्चन है फिजिक्स में, एटॉमिक फिजिक्स से क्वेश्चन है। An electron and a proton starting from rest, ध्यान से देखिएगा, get accelerated through a potential difference of 100 kV. The final speed of the electron and proton are VE and VP respectively. Which of the following relations is correct? भाई इसमें क्या है, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, लल्लू छाप क्वेश्चन है, आपको मालूम है। हाँ जी भाई जल्दी बताओ। हाँ जी, क्योंकि आप जानते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन का अगर आप जानते हैं कि प्रोटॉन के कंपैरिजन में लेस मास होता है, सो इलेक्ट्रॉन के अंदर जो है प्रोटॉन के कंपैरिजन में मास जो है वो कम होता है, तो जाहिर सी बात है कि statement 1 will be right, VE is greater than VP, क्योंकि इसका जो मास होता है वो कम होता है, याद रखिएगा प्रोटॉन के कंपैरिजन में। तो राइट आंसर इज ए, बिल्कुल सही है, VE is greater than VP। बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश। अलीशान हैदर ने कर दिया स्किप, कोई परेशानी नहीं है, हमें तो वैसे भी 40 क्वेश्चन करने हैं, मतलब यह है कि हर तीन में एक क्वेश्चन भी सही करेंगे तो भी अपना काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, स्केलर एंड वेक्टर प्रॉपर्टीज का क्वेश्चन है। If two vectors A and B are at a same angle theta not equal to zero, then जल्दी बताओ क्या होगा, कौन सा जो है बेटा, ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन है। टू वेक्टर्स हैं A and B are at the angle theta is not equal to zero, then तो क्या इक्वेशन सही होगी? हाँ जी जल्दी बताओ, क्वेश्चन नंबर 62 को देखिएगा, बहुत बढ़िया, जल्दी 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 आ जाइए, अरे आ जाइए, चमकता तारा साहब बहुत बहुत स्वागत है, जल्दी बताइएगा। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही दिखाई दे रहा है? हाँ जी, A plus B is greater than A plus B, हाँ जी जल्दी देखो, बहुत बढ़िया, राइट आंसर इज बी बेटा, हाँ जी, सो बी राइट आंसर होगा, सॉल्व करो इसे। हाँ जी, तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से इसे आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, हाँ जी, तो ये जो है आपका आंसर निकल आएगा, बिल्कुल सही है, राइट आंसर जो है ये हो जाएगा, शाबाश। कंटेक्स्ट है बायोलॉजी में सेल से, अब देखो सेल तो हमेशा इंपॉर्टेंट है। Which of the following function is not carried out by the smooth endoplasmic reticulum? हाँ जी, तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम का फंक्शन कौन सा नहीं है? Transport of material, synthesis of lipid, synthesis of protein या सिंथेसिस ऑफ स्टेरॉइड हार्मोन। अरे यार ये तो आसान क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। तो इनमें से जो है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम का जो है कौन सा जो है फंक्शन नहीं है? भाई ये तो आना चाहिए, जल्दी बताओ। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, बेटा जाहिर सी बात है क्योंकि आपको मालूम है कि जो सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन है, हाँ जी, ये बेटा राइबोसोम्स द्वारा किया जाता है। हाँ जी, तो राइबोसोम्स होते हैं ना बेटा सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन, बिल्कुल सही है। तो right answer will be C, C is the right answer, शाबाश। सो सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन जो है वो तो राइबोसोम हो जाएगा बच्चों, राइट आंसर सी हो जाएगा, शाबाश। ओके नेक्स्ट, सेल से एक और क्वेश्चन है, इससे एक चीज साबित हो गई कि भाई साहब आपका जो ये टॉपिक है ना साइटोलॉजी, जिसे, अ, सेल्स एंड इट्स ऑर्गेनेलीज कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो which of the following cell organelles mainly function as store house of digestive enzymes, ये भी आप कर लेंगे। तो डेस्मोसोम है, राइबोसोम है, लाइसोसोम है या वैक्यूल्स हैं। तो store house of digestive enzymes, जल्दी बताओ, बहुत बढ़िया। तो जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, जल्दी जल्दी, अरे भाई यार ये बताओ ऐसे कैसे चलेगा, आप लोग लाइक और शेयर भी नहीं कर रहे हैं, आगे बढ़ाओ लोगों को। हाँ जी, तो कौन सा सेल ऑर्गेनेलीज जो है mainly function as store house of digestive enzyme, जल्दी बताओ। तो store house of digestive enzyme, fast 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 fast, बिल्कुल सही है, राइट आंसर सी हो जाएगा। लाइसोसोम जो होते हैं वो होते हैं store house of digestive enzyme, बिल्कुल सही है। तो डाइजेस्टिव एंजाइम का जो स्टोर हाउस है वो है लाइसोसोम। क्वेश्चन नंबर 64 का राइट आंसर सी है। 65 प्लांट किंगडम, भाई देखो ये आपने देखा होगा कि हर साल पेपर 1 जो होता है, जैसे CDS 1 2017, CDS 1 2018, CDS 1 2019, आपको 1 वाले में जो है प्लांट किंगडम एनिमल किंगडम मिलती है। Which of the following tissues is responsible for increase of girth in the stem of the plant? आए हाय, जल्दी बताओ। तो गर्थ आपको मालूम है ना, चौड़ाई, चौड़ाई को कहते हैं गर्थ। हाँ जी। So which of the following tissues is responsible for the increase of girth in the stem of a plant? So tracheid है, पेरिसाइकल है, इंटरकैलरी मेरिस्टेम है या लैटरल मेरिस्टेम है? जल्दी देखो 65।
बहुत बढ़िया, हाँ जी बेटा, यहाँ पर जो है ना CDS 1 के क्वेश्चन 2019 के भाई साहब ऐसे हैं ना भाई साहब, सही बताऊं बड़े बड़ों को परेशान किया है, बिल्कुल सही है। ये राइट आंसर बेटा डी है, lateral meristem is the right answer, right answer D है। तो lateral meristem tissue responsible for increase of girth in the stem of a plant, it is found in the lateral side of the stem of root of plant, याद रखिएगा। So lateral growth of the plant जो है उसमें मदद करते हैं। लेटरल ग्रोथ मतलब जो चौड़ाई होती है, गर्थ जो होती है, इसी की वजह से बढ़ती है। हाँ जी ओके। अरे यार तुम लोग फिर लड़ाई करना शुरू कर दिए, फिर से लड़ाई करना शुरू कर दिए यार, छोड़ो ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया, कोई परेशानी नहीं है। चलो भाई कोई परेशानी नहीं, एक काम करते हैं, चमकता तारा जी को ब्लॉक करवा देते हैं, यही बेहतर है। चमकता तारा मैं आपसे माफी मांगूंगा, लेकिन अब आपको इस सेशन से भगा दिया जाएगा बेटा, तो I am really sorry, अब आप इस योग्य नहीं हैं, ठीक है। तो दो मिनट रुक जाइए बच्चों, एक सेकंड, ठीक है, एक सेकंड। चलो भाई हो गया, ठीक है, चलो कोई परेशानी नहीं है, ठीक है, इनका काम हो गया, अब ये गए बाहर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोलॉजी का, ठीक है, बायोलॉजी का क्वेश्चन है, which of the following organisms is dependent on the saprophytic mode of nutrition? तो सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, जल्दी बताओ, बहुत बढ़िया, जल्दी बताइए ये सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है। तो सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, जल्दी बताओ फास्ट। तो what is saprophytic mode of nutrition? आपको मालूम है कि सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन का मतलब होता है बच्चों कि जो ऑर्गेनिजम्स जो हैं डेड मैटर पर जो है फीड करते हैं, तो डेड ऑर्गेनिजम्स पे जो फीड करते हैं उन्हें सैप्रोफाइटिक कहा जाता है, ठीक है, हाँ जी। सो आपको मालूम है कि जो डेड ऑर्गेनि-, डेड, uh, मटे-, uh, डेड ऑर्गेनिजम्स पे फीड करते हैं उन्हें सैप्रोफाइटिक कहते हैं। सो अगेरिसस हैं, उल्ट्रोसिक्स हैं, रीसिया हैं या क्लैडोफोरा हैं, जल्दी बताओ बेटा। तो सैप्रोफाइटिक आपको मालूम है कि जो डेड ऑर्गेनिजम्स पर फीड करते हैं, हाँ जी। तो जल्दी बताओ, तो कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि dependent on saprophytic mode of nutrition, ठीक है, हाँ जी, बहुत अच्छे, शाबाश, जल्दी बताओ फास्ट, जल्दी जल्दी। तो भाई राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 66 का क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 66 का राइट आंसर है अगारिकस। अगारिकस जो है वो सैप्रोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में होता है, बिल्कुल सही है, right answer will be A. बेटा प्लीज क्लास पर ध्यान दो <clears throat> बेटा, बहुत जीवन में जो है ना जीवन में बहुत बहुत पढ़ाई करनी है, ठीक है। अरे यार ये जो है ना, ये चलो एक काम करते हैं, इग्नोर हिम यार, छोड़ दो, छोड़ दो, ऐसे नॉनसेंस लोगों का जीवन में कुछ नहीं हो सकता, ये साले चपरासी बनने के लायक भी नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छोड़ दो यार इन सबको, एक सेकेंड, चलो चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट, सो नेक्स्ट आता है which of the following has a bilateral symmetry in its body organisation. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सो बाइलेटरल सिमेट्री, अब बाइलेटरल सिमेट्री का मतलब क्या होता है जल्दी बताओ, ठीक है। हाँ जी, तो बाइलेटरल सिमेट्री का मतलब क्या होता है जल्दी बताओ, बाइलेटरल सिमेट्री। तो इसमें से देखो बेटा, एस्टेरियस है, सी अनिमोन है, नेरियस है या एकिनस है। तो आपको मालूम है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, चलो भाई गए बाहर, बाहर हो गए, इनका काम हो गया, चलो भाई थैंक यू, चलो भाई इनका काम हो गया, ये गए बाहर, चलो दोबारा नहीं आएंगे। हाँ जी, तो आप देखो बाइलेटरल सिमेट्री क्या होती है बेटा। बाइलेटरल सिमेट्री का मतलब होता है जिसमें अपोजिट साइड जो है वो सेम होती है, जल्दी बताओ। तो अपोजिट साइड सेम होती है तो right answer will be Nereis. हाँ जी, नेरिस जो है इसमें बाइलेटरल सिमेट्री होती है। हाँ जी, bilateral body generally 5 arms on history but in some cases में more than 5, for example there are 7 minus 4 arms, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो बाइलेटरल सिमेट्री जल्दी बताओ, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 69 देखा बेटा आपने, 67 आपने एक चीज देखी होगी कि एक आदमी के डिस्टर्बेंस करने से आप देख सकते हैं क्लास में कितनी डिस्टर्बेंस हो जाती है। आप अपने पढ़ने के काम से जो है डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और मैं जो हूं पढ़ाने के काम से डिस्ट्रैक्ट होता हूं, क्योंकि आप लोग उसमें लग जाते हैं। ये यही बेटा, ये जो ये जो स्टूडेंट था ना चमकता तारा, ये क्या है? ये कुछ नहीं बेटा, ये वो नेगेटिव एनर्जी है जिसको आपको अपने आसपास से दूर करना है। यही वो नेगेटिव एनर्जी है जिसे बेटा आपको अपने आप से दूर करना है। तो जितने भी नेगेटिव एनर्जी है और जितने भी नेगेटिव लोग हैं उनको अपने आसपास से दूर कर दो, क्योंकि बेटा ये वो लोग हैं जो एग्जाम को तुम्हें कभी निकालने नहीं देंगे। ये वो डिस्ट्रैक्शन है जो तुम्हें कभी तुम्हारे गोल पर फोकस नहीं करने देगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो इन सब चीजों को बेटा निग्लेक्ट किया करो, इग्नोर किया करो। ये ऐसे लोग हैं बेटा, सच बता रहा हूं मैं कि ये ऑफिसर तो बहुत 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 मतलब दूर की बात है, ये अच्छे इंसान नहीं है बेटा, समझो।
एक ऑफिसर बनने से पहले आपको एक अच्छा इंसान बनना पड़ेगा, और एक अच्छा इंसान बनने के लिए क्या होता है कि आपको जो अपने ह्यूमंस हैं, जो ह्यूमन बींग्स हैं, उनकी रिस्पेक्ट करना सीखना पड़ेगा, याद रखिएगा। तो ह्यूमन बींग्स की रिस्पेक्ट करना आपको सीखना पड़ेगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो जब तक आप एक अच्छे इंसान नहीं बन सकते, आप जो हैं बेटा ऑफिसर बनना तो बहुत दूर की बात है, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत बड़ी सच्चाई बता रहा हूं। हाँ, ये ऑब्स्टेकल्स हैं बेटा, याद रखिएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एनिमल किंगडम का क्वेश्चन है, which one of the following pairs of animals is warm blooded. क्या बात है, तो इनमें से कौन से पेयर ऑफ एनिमल जो हैं वो वार्म ब्लडेड हैं? Crocodile and ostrich, hagfish and dogfish, tortoise and ostrich, peacock and camel. बहुत बढ़िया, तो वार्म ब्लडेड का मतलब क्या होता है, जल्दी बताओ बेटा। तो वार्म ब्लडेड, हाँ जी, तो कौन से ऐसे एनिमल्स हैं जो कि वार्म ब्लडेड हैं, जल्दी बताइएगा। बहुत बढ़िया, वार्म ब्लडेड की अगर बात करते हैं तो ये वो एनिमल्स होते हैं जो अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर लेते हैं। हाँ जी, तो उन्हें वार्म ब्लडेड कहा जाता है क्योंकि अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर लेते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, जल्दी बताओ, बिल्कुल सही है, राइट आंसर डी है, पीकॉक एंड कैमल। शाबाश, तो पीकॉक और कैमल जो हैं ये वार्म ब्लडेड होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, शाबाश। ये बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करना जानते हैं, बिल्कुल सही है, शाबाश, बहुत अच्छे। नेक्स्ट आता है फ्लड्स इन न्यूज, ये देखिएगा, which of the following states of India is not covered by the flood forecasting station setup by the Central Water Commission. क्या बात है, तो फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन कहां पर नहीं है? राजस्थान, जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा या हिमाचल प्रदेश। बहुत बढ़िया, अब मुझे मालूम है इस क्वेश्चन को आप गलत कर सकते हैं, याद रखिएगा। हाँ जी, तो फ्लड कंट्रोल याद रखिएगा, फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन, आपको मालूम है कि हमारे देश में जो फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन है वो भारत के 22 राज्यों और यूनियन टेरिटरीज में है। 22 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज में फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन हमारे देश में है। अब ज्यादातर से लोग क्या लगाएंगे मुझे मालूम है, बहुत बढ़िया, मुझे मालूम है ज्यादातर लोग कह देंगे सर राजस्थान, लेकिन राजस्थान में बेटा फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन है। Right answer is D, Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश में फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन नहीं है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 69 का डी है। तो 226 फ्लड फोरकास्टिंग स्टेशन हैं, याद रखिएगा, ये हमारे देश में 22 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में है, 19 मेजर रिवर बेसिन्स, याद रखिएगा। Himachal Pradesh is not covered under it, तो हिमाचल प्रदेश में बेटा ये नहीं है। बहुत बढ़िया, शाबाश।
Okay, the city of Cartagena which is famous for protocol on biosafety is located in Colombia, Venezuela, Brazil या गयाना? जल्दी बताओ, ये तो आसान है, जल्दी जल्दी जल्दी। तो कार्टाजेना सिटी जल्दी बताइए, जो कि बायोसेफ्टी का प्रोटोकॉल था यहां पर। जैसे आपने सुना होगा ना, रामसर कन्वेंशन हो गया, पेरिस अग्रीमेंट हो गया, जिनीवा कन्वेंशन हो गया, वैसे ही बेटा कार्टाजेना जो समिट थी बहुत ही फेमस थी बायोसेफ्टी के लिए। चलो हिंट दे देता हूं कि ये शहर आपका एक बहुत ही फेमस देश में है, जिस देश से पाब्लो एस्कोबार आता है। अब तो बता दो, इस देश का रहने वाला बेटा पाब्लो एस्कोबार था। आहा, पाब्लो एस्कोबार को तो आप जानते होंगे बेटा, हाँ जी, ड्रग लॉर्ड कहते हैं कि बेटा अपराधियों का भगवान था वो पाब्लो एस्कोबार। हाँ जी, so right answer is A, Colombia is the right answer. Pablo Escobar के बारे में जानते होंगे ना बेटा, दुनिया में उससे बड़ा अपराधी पैदा नहीं हुआ। तो कहते हैं ना कि जब अपराधी लोग अपराध का धंधा शुरू करते हैं तो उससे आशीर्वाद लेके जाते हैं फोटो को, भैया आशीर्वाद बनाए रखना, बहुत खतरनाक आदमी था। बहुत बढ़िया, 70 क्वेश्चन हो गए भाई साहब। एक बार सारे लोग लाइक और शेयर बटन दबा दें, अभी टारगेट से बहुत दूर है। और क्या बात है भाई, आज डिसलाइक बटन भी आप लोगों ने दिखा रखे हैं, मतलब क्या बात है, अच्छी बात है। मतलब आज लोगों को सेशन बढ़िया नहीं लग रहा है, बढ़िया नहीं लग रहा है तभी भैया आज लोगों ने डिसलाइक बटन भी थाप रखे हैं। चलो भाई अच्छी बात है, लेकिन जिनको अच्छा लग रहा है लाइक बटन दबाते रहें, हम अपने टारगेट की ओर आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। हाँ जी, जल्दी बताइए। हम्म बेटा पाब्लो एस्कोबार जो है ना भगवान थे बेटा, इनके किसके, अपराधियों के भगवान हैं वो। हाँ जी बिल्कुल सही है, शाबाश। ड्रग माफिया, हाँ जी, आपने ये नार्कोस वगैरह देखा होगा ना सीरीज, क्या बात है भाई साहब, डिसलाइक आज दबाए पड़े हैं लोग, बहुत बढ़िया, शाबाश, अच्छी बात है बेटा, इसका फैसला वहां होगा, बहुत बढ़िया, शाबाश। सेंसस, अब देखो भाई यहां पूछा गया है which one among the following is the most populated state in India as per census 2011। भाई साहब अब ऐसा क्वेश्चन पूछा भी तो और ऐसे ऐसे नाम दिए हैं भाई साहब, इंसान उसी में फंस जाए। गोवा, मिजोरम, मेघालय, सिक्किम, अब इनमें से सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कौन सा है भाई साहब? थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। देखो बेटा, आपको मालूम है कि सिक्किम में सबसे कम आबादी है, 6 लाख के आसपास है, ये तो नहीं हो सकता, आपको सबको मालूम है, ठीक है। आ, मिजोरम की आबादी मेरे ख्याल से 10 लाख के आसपास है, हाँ जी, तो ये भी नहीं होगा। गोवा की आबादी करीब 15 लाख के आसपास है और मेघालय की आबादी सबसे ज्यादा इनमें से 29 लाख, हाँ जी, तो मेघालय की आबादी इनमें से सबसे ज्यादा है 29 लाख। भाई साहब क्वेश्चन भी ऐसा पूछते हैं ना कि इंसान बर्बाद हो जाए उसी में, हाँ जी बहुत बढ़िया। तो right answer will be C, Meghalaya. Meghalaya की आबादी करीब 29 लाख के आसपास है, हाँ जी।
हाँ जी, आप देख सकते हैं गोवा 15 लाख के आसपास है, मिजोरम 10 लाख के आसपास, सिक्किम 6 लाख और मेघालय 29 लाख। ठीक है, अब देखो ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, which among the following countries of South America does the Tropic of Capricorn not pass through. भाई ये तो आसान क्वेश्चन है। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न आपको मालूम है ये हमारा साउथ अमेरिका है, जल्दी देखो तो इनमें से कौन सा देश है जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास नहीं करता है। ठीक है, आपको मालूम है साउथ अमेरिका में चार देश हैं जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास करता है। एक देश का नाम है बेटा ब्राजील, हाँ जी ब्राजील से पास करता है। दूसरा है पैरागुए, पैरागुए से पास करती है। तीसरी है बेटा चिली और चौथा है अर्जेंटीना। तो Brazil, Paraguay, Chile, Argentina, right answer will be B, Bolivia, क्योंकि ब्राजील, पैरागुए, चिली और अर्जेंटीना से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास करता है। तो Bolivia will be the wrong answer. और बोलीविया के बारे में आपको मालूम है ये काफी ऊंचाई पर स्थित है। दुनिया की सबसे हाईएस्ट कैपिटल जिसका नाम है लापास, वो भी बोलीविया में है। आपको मालूम होगा कि दुनिया की सबसे हाईएस्ट कैपिटल जो लापास है वो बोलीविया में है। दुनिया में सबसे हाईएस्ट लेक जिसका नाम है लेक टीटीकाका, हाँ वो भी बोलीविया में है, याद रखिएगा। बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, right answer is B, that is Bolivia. Next geography का क्वेश्चन है, not correct about Sargasso Sea. क्या बात है, it is characterized with anticyclonic circulation of ocean currents, it records the highest salinity in Atlantic Oceans, it is located west of Gulf Stream and east of Canary Current, it is confined in gyre of calm and motionless water. अरे भाई साहब भारी क्वेश्चन, भारी क्वेश्चन, भारी क्वेश्चन। ठीक है, ठीक है, हाँ चलो भाई बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश। ठीक है, चलो भाई देखो आराम से यहां पर देखिएगा सरगासो सी। अब आपको मालूम है सरगासो सी कहां है, ठीक है। अब देखो सरगासो सी की बात करें अगर यहां पर, तो ये बेटा हमारा नॉर्थ अमेरिका है और ये हमारा साउथ अमेरिका है, और यहां पर बेटा जो है इधर इस एरिया में आपको सरगासो सी मिलेगा। अब जाहिर सी बात है कि गल्फ स्ट्रीम तो बेटा यूं निकल रहा है ना, यूं, तो ये देख सकते हैं। तो अगर ये गल्फ स्ट्रीम करंट है तो जाहिर सी बात है ये इसके ईस्ट में है ना बेटा, हाँ जी, तो वेस्ट ऑफ गल्फ स्ट्रीम कैसे हो जाएगा? Right answer will be C. ठीक है, तो C will be the right answer. बहुत अच्छे, ठीक है, हाँ जी बहुत बढ़िया, राइट आंसर इज सी। हाँ जी, बेटा देखो, अब मैं आप लोगों से एक बहुत अच्छी बात बताऊंगा, बहुत अच्छी बात बताऊंगा कि अगर अब किसी ने कोई भी जवाब दिया तो बिल्कुल गलत है। आप लोग बेटा एक हाई लेवल ऑफ स्टूडेंट्स हैं, पढ़ाई करिए। और वो कहते हैं ना, कहावत है कि वो डैश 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 भौंकते रहते हैं, let them, let them concentrate studies, ignore them, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए। तो ज्योग्राफी का ये क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो सिटी एंड प्रोडक्ट्स, देखो डेट्रॉइट है, एंट्रूप है, टोक्यो है, हार्बिन है। जल्दी देखिए क्वेश्चन नंबर 74 को देखिएगा, बहुत बढ़िया। हाँ जी भाई देखो, अब सबको मालूम है इसके बारे में, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। देखो यहां पर डेट्रॉइट, एंट्रूप, टोक्यो और हार्बिन। देखो भाई डेट्रॉइट आपको मालूम है बहुत ही फेमस शहर है यूएसए में, जो कि कार के लिए, हाँ जी जी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कारों के लिए, मोटर कार्स के लिए बहुत मशहूर है डेट्रॉइट। सो डेट्रॉइट के साथ तो मोटर कार हो जाएगा, मतलब इसका जो है ए का वन होगा, ये गारंटी है। तो ए का तो वन होगा, ये तो बिल्कुल सही है, शाबाश। तो मतलब ए का वन होगा, मतलब ये दोनों तो गए बाहर। एंट्रूप जो है बेल्जियम में डायमंड कटिंग के लिए बहुत मशहूर है, मतलब बी का टू हो जाएगा, मतलब ये भी गया बाहर, राइट आंसर अपने आप आ गया, याद रखिएगा। टोक्यो बेटा शिप बिल्डिंग के लिए और हार्बिन स्टील के लिए, राइट आंसर डी है, शाबाश, बहुत बढ़िया। So right answer will be D, शाबाश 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 शाबाश। तो राइट आंसर यहां पर डी हो गया बेटा, कंटेक्स्ट है स्टैटिक जीके का, याद रखिएगा, बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड। ओके आगे बढ़ते हैं। अब देखो नेशनल हाईवे से क्वेश्चन आ रहा है, which of the following is not situated on Varanasi Kanyakumari national highway number seven. अब आपको मालूम है क्योंकि ये पेपर 2019 का है और उसके बाद ही नेशनल हाईवेज के नाम हमारे यहां चेंज हो गए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, तो Varanasi Kanyakumari national highway number seven जो कि हमारे देश का सबसे लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे था, तो कौन सा नहीं आएगा? सतना, रीवा, कटनी, जबलपुर। क्या बात है। देखो बेटा मैं आपको बताऊं, ये हाईवे शुरू होता है वाराणसी से, वाराणसी के बाद ये पहुंचता है रीवा, रीवा के बाद ये पहुंचता है कटनी, कटनी के बाद पहुंचता है जबलपुर, जबलपुर के बाद ये आपको मिलेगा नागपुर में, नागपुर के बाद ये आपको मिलेगा हैदराबाद में। हाँ जी, हैदराबाद से नीचे जब आप बढ़ेंगे तो ये नीचे चलते चलते जो है कन्याकुमारी पहुंच जाता है। तो इसमें सतना नहीं आता है, याद रखिएगा। तो Satna is not situated on Varanasi national highway, याद रखिएगा। हाँ जी, तो सतना यहां पर नहीं होगा, याद रखिएगा, ठीक है।
तो सतना जो है इसमें शामिल नहीं है, शाबाश। तो सतना जो है is a city in Madhya Pradesh, आपको मालूम है बहुत ही फेमस है आपके सीमेंट इंडस्ट्रीज के लिए। एक्चुअली ये मध्य प्रदेश का जो पूरा एरिया है, सतना रिवर, मैहर, जबलपुर वाला, ये पूरा एरिया जो है सीमेंट इंडस्ट्रीज के लिए बहुत ज्यादा मशहूर है, याद रखिएगा। हाँ जी, क्योंकि यहाँ पर लाइम स्टोन का बहुत अच्छा प्रोडक्शन है और इसी वजह से आसपास जो है सीमेंट इंडस्ट्रीज आपको मिलती हैं। बहुत अच्छे, लाइक एंड शेयर। भाई साहब अभी हम अपने टारगेट से ऑलमोस्ट एक क्वार्टर पीछे चल रहे हैं। हाँ जी, जल्दी जल्दी जल्दी। सतना मध्य प्रदेश में है, बिल्कुल, शाबाश, जल्दी करिए, बढ़िया से आंसर दीजिए। हाँ जी जल्दी, बहुत अच्छे, तगड़े जवाब आ रहे हैं भाई साहब, बहुत बढ़िया। आधे क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, लाइक और शेयर होते रहना चाहिए। हाँ जी शाबाश। तो भाई साहब ये 15 सितंबर से हमारा बैच शुरू हो रहा है, अगले वेंसडे से, ठीक है, मतलब आज ही के दिन, आज वेंसडे है तो अगले वेंसडे से हमारा ये बैच आ रहा है। और अगर आप लोग को ज्वाइन करना है तो इस बैच को ज्वाइन कर सकते होंगे, ठीक है। नहीं बेटा, आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 90 तक पहुंचेंगे, ठीक है, क्योंकि थर्ड पार्ट है ना, चार पार्ट में पूरा करते हैं, कल ये पेपर खत्म हो जाएगा, ठीक है। भाई साहब एक बार फिर से सारे लोग लाइक और शेयर बटन दबा दें, ठीक है। नेक्स्ट, अब एग्रीकल्चर का, Which of the following method is not suitable for urban rain water harvesting? आय हाय, तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग में याद रखिएगा कौन सा जो है शहरों में इस्तेमाल, not suitable for urban, urban मतलब शहरों में, तो roof top recharge pit, recharge wells, gully plug या रिचार्ज ट्रेंच। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी देखो, बहुत बढ़िया, हाँ जी हाँ जी जल्दी, बहुत बढ़िया, ठीक है, हाँ जी। अरे कोई परेशानी नहीं, रोहित प्रजापति साहब कॉन्फ्रेंस आउट होकर के आए हैं, बहुत बड़ी बात है भाई, कोई बात नहीं रोहित बेटा, रोहित भाई सब लोग एक बार रोहित को कॉन्ग्रेचुलेट करके आए, सब लोग रोहित को कॉन्ग्रेचुलेट करें कि एटलीस्ट वो कॉन्फ्रेंस तक गए। वेरी गुड रोहित, कोई परेशानी नहीं है बेटा, अगर तुम कॉन्फ्रेंस तक गए हो ना, अगली बार तो गारंटी सिलेक्शन होगा। बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, लगे रहो बेटा, इस बार हम जाएंगे। तो not suitable for urban rain water, हाँ जी जल्दी बताओ जल्दी, तो अर्बन रेन वाटर में कौन सा सुटेबल नहीं है बेटा? आपने सुना होगा चेक डैम, चेक डैम सुना है ना, जैसे ये सड़क जा रही है, ये सड़क है, तो सड़क में बीच में गड्ढा बना दिया जाता है ताकि पानी जो है यहां पर भर सके, ठीक है, हाँ जी, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। गली पग, जो गली प्लग है ये बेसिकली जो है गांव में इस्तेमाल होते हैं, याद रखिएगा। सो गली प्लग जो होते हैं ये बेटा याद रखिएगा गांव में इस्तेमाल होते हैं। ओके, एग्रीकल्चर, If one plot plots the tank irrigation in India and, and super, uh, superimposes it with the map of well irrigation, one may find that two are negatively related. Which of the following statement explains the phenomena? ठीक है, अब देखो, if one plots the tank irrigation in India and superimposes it with the map of well irrigation, one may find that the two are negatively related. Which of the following statement explains the formula? देखो 77 को देखिएगा, 77, tank irrigation predates well irrigation, अच्छी बात है। Tank irrigation in the is in the areas with uh, impervious surface layers. Well irrigation requires sufficient groundwater reserve. Other forms of irrigation are not available. पहली चीज, अब देखो चार स्टेटमेंट हैं यहां पर भैया, आपका एलिमिनेशन तो लगेगा ही लगेगा। So other form of irrigation are not available, ऐसा कैसे हो सकता है, बहुत सारे इरिगेशन मेथड अवेलेबल हैं, तो ये दोनों तो गए अपने आप बाहर, ठीक है, लो बाहर हो गए अपने आप ही। Tank irrigation predates well irrigation, कैसी बात कर रहे हो भैया, वेल इरिगेशन जो है ज्यादा है, तो पहला भी गया, लो बाहर लगा दो भैया। देखो मुझे चार में से दो स्टेटमेंट आते थे, मेरा आंसर अपने आप आ गया। इसे कहते हैं बेटा एलिमिनेशन। हाँ जी, तो चार में से मेरे पास इतने भी आते थे तो तब भी मेरे से काम हो गया, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया। ये देखिए डॉक्टर अमित सिसोदिया साहब आ चुके हैं भाई, डॉक्टर अमित सिसोदिया जी प्रवेश कर चुके हैं और डॉक्टर अमित सिसोदिया सर को सारे लोग जो हैं वेलकम करें भाई। डॉक्टर अमित सिसोदिया साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की क्लास में, आ जाइए साहब, ठीक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया अमित सर, बहुत बहुत स्वागत आपका क्लास में। अमित सर भाई साहब हमारे अंग्रेजी के धुरंधर, हाँ जी, अंग्रेजी के धुरंधर अमित सर क्लास में आ चुके हैं, सब लोग एक बार वेलकम करें। और अमित सर, अमित सर ये CDS 1 2019 का पेपर हो रहा है, ये ऐतिहासिक पेपर है भैया। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 77 हो गया। आगे 78 पे आते हैं। पॉलीमर्स का क्वेश्चन है, when hot water is placed into an empty water bottle, the bottle keeps its shape and does not soften. What type of plastic is the water bottle made from? अब देखो बेटा, अब आप एक प्लास्टिक बॉटल में गर्म पानी डालेंगे तो आप देखेंगे कि प्लास्टिक बॉटल जो है वो सिकुड़ जाती है। लेकिन यहां पर इन्होंने कहा है कि एक गर्म पानी जो है हम प्लास्टिक बॉटल में डाल रहे हैं, लेकिन इससे प्लास्टिक की बॉटल सॉफ्ट नहीं हो रही है। तो हम कौन सा जो है आ, प्लास्टिक इस्तेमाल कर रहे हैं? थर्मोप्लास्टिक, पीवीसी, पॉलीयूथर, पॉली, पॉलीरिथ्रेन या थर्मोसेटिंग? जल्दी बताओ, बहुत ही आसान है बेटा ये क्वेश्चन तो आप बता देंगे, बहुत बढ़िया। हाँ जी, जल्दी बताओ, बहुत बढ़िया, ये आंसर तो सबको आना चाहिए, बिल्कुल सही है। राइट आंसर बेटा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक हो जाएगा ना। हाँ जी, सो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होती है उससे क्या होता है कि ये ऐसी प्लास्टिक है जो कि एक्चुअली 15 लेयर से बनाई जाती है, तो 15 लेयर्स ऑलमोस्ट इसके अंदर इस्तेमाल होती हैं, इसी वजह से ये बहुत हार्ड प्लास्टिक होती है और सॉफ्ट नहीं होती है, याद रखिएगा, गर्म पानी डालने पर भी। हाँ जी, अब ये क्वेश्चन देखो, थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है, which of the following is are the state functions. हाँ जी जल्दी बताओ, स्टेट फंक्शंस क्या होते हैं भाई साहब? ये है भारी क्वेश्चन थर्मोडायनेमिक्स का, देखिएगा पूछा है कि इज द स्टेट फंक्शन या फंक्शंस। तो स्टेट फंक्शन वो होता है बेटा जहां पर which depends only on the initial and the final state. तो स्टेट फंक्शन जो है बेटा वो इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है और वो इररिस्पेक्टिव ऑफ पाथ, पाथ पे वो डिपेंड नहीं होता है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन करना बहुत बढ़िया है। हाँ जी, हाँ जी जल्दी बताओ। तो Q plus W, Q W T H T S, बहुत बढ़िया। तो भैया ऐसा स्टेट जो कि इनिशियल और फाइनल, हाँ जी, स्टेट पर निर्भर करता है और ये इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ होता है। जल्दी बताओ, बहुत बढ़िया। तो भैया ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये ठीक है, मतलब दूसरा नहीं हो सकता, दूसरा और तीसरा नहीं हो सकता, तो दूसरा गया, ये गया बाहर, तो ये तो है बिल्कुल सही है, मतलब ये भी गया। Right answer will be A, 1 and 4, 1 and 4 is the right answer, शाबाश। थर्मोडायनेमिक्स का एक और क्वेश्चन आया है, for a certain reaction delta G theta is equal to minus forty five kilo joule, हाँ जी, and delta H theta is minus ninety kilo joule at 0 degree Celsius, हाँ जी। What is the minimum temperature at which the reaction will become spontaneous assuming that delta H theta and delta S theta are independent of temperature? क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अब ये क्वेश्चन देखो, हालांकि आपको मालूम है कि इस तरह के क्वेश्चन अब आने बंद हो गए हैं, अब ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं। हाँ जी जल्दी देखो, तो इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर है ना, हाँ जी जल्दी देखो, बहुत बढ़िया, इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर है, जल्दी देखो, बिल्कुल सही है। तो 273 प्लस 273 तो कितना हो गया, 273 प्लस 273, 546 के, हाँ जी। So right answer will be C. ये देखिएगा, तो देख सकते हो ये, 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 वी नो दैट डीजीक्यू ये ऐसा होगा, ये देखिएगा ये ठीक है।
ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन का क्वेश्चन है भाई साहब, ये CDS 1 2019 दो चार लोगों को हार्ट अटैक पड़वा देगा भाई साहब। In PCl5 molecule, the PCl5 molecule has trigonal bipyramidal structure, therefore the hybridization of p orbital should be. हाँ जी, तो ट्राइगोनल, अब आप देखो बेटा यहां पर क्या लिखा है, is a trigonal bipyramidal structure. Trigonal है ना, अब ध्यान से देखिएगा, ट्राइगोनल है और बाइपायरामिडल स्ट्रक्चर है। ध्यान से देखो, ट्राइगोनल है, हाँ जी देखो जल्दी से, तो ट्राइगोनल बाइपायरामिडल स्ट्रक्चर, तो hybridization of p orbital should be, so DsP3, हाँ जी right answer will be D. 81 का राइट आंसर डी है। अरे भैया हालत खराब हो गई लोगों की, लोगों की हालत हो गई खराब, और लोग कह रहे हैं भैया हम तो मैदान छोड़ के भागेंगे। भाई साहब आप लोग मैदान छोड़ के भाग रहे हैं तो बहुत गलत बात है। कहते हैं ना कि आसान क्वेश्चन को ढूंढो, जो तुमसे हो पाए वो करो। बेटा समझो मेरे बात को बच्चों। हाँ जी बहुत बढ़िया, एक बार फिर से सारे लोग सेशन को लाइक और शेयर कर दें। हाँ जी, तो लाइक और शेयर एक बार सेशन फिर से हो जाए तब तो भाई मजा आए। और अभी तक तो आप लोग जो हैं अपने टारगेट को भी पूरा नहीं कर पाए हैं भाई साहब, अभी तक तो हमारा टारगेट भी पूरा नहीं है। स्किप बाबा, बहुत बढ़िया, लाइक और शेयर हो जाए, शाबाश। फिजिक्स का क्वेश्चन है, इन स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स, हाँ जी, theta denotes the polar angle around the z axis and alpha denotes the azimuthal angle raised from x axis. Then the y component of P is given by, भाई साहब भारी क्वेश्चन 82 को देखिएगा। तो spherical polar coordinates gamma theta alpha, theta denotes the polar angle around the z axis and alpha denotes the azimuthal angle raised from the x axis. Then the y component of P is given by, कैसे दोगे भैया जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, जल्दी देखिए, बहुत बढ़िया। तो स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स, हाँ जी, so right answer question number 82 का आपके सामने ही है भैया। राइट आंसर है P sine theta sine alpha, हाँ जी आप इसको निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स, हाँ इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं। Right answer is A. Ideal gas, for an ideal gas which of the following statement does not hold true? तो आइडियल गैस के लिए कौन सा statement does not hold true? The speed of all gas molecules is same, the kinetic energies of gas molecules are not same, the potential energy of the gas molecule is zero, there is no interactive force between the molecules. जल्दी बताइएगा। हाँ जी, तो आइडियल गैस का क्वेश्चन है 83, देखिएगा। ये देखो, ये कह रहे हैं टैबलेट चाहिए क्या इन्हें? हाँ जी, 83 देखिए। तो which of the following statement does not hold true? जल्दी। जाहिर सी बात है बेटा, the speed of all gas molecules is same, obvious सी बात है। Right answer will be A, they can not be same. हाँ जी, A is the right answer, A होगा भाई, बताओ भाई। हाँ जी, बहुत अच्छे, जवाब दो आगे। What is constellation? ये तो आपके लिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये तो सब लोग बता देंगे। 84 को देखिएगा। A particular pattern of equidistant stars from the earth in the sky, a particular pattern of stars that may not be equidistant from the earth in the sky, a particular pattern of planets of solar system in the sky, a particular pattern of stars, planet and satellites in the sky due to position in the space. But आपने देखा होगा ना, अक्सर आसमान में जो है कॉन्स्टेलेशन दिखता है, मतलब आप जैसे एक तारा यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, तो आप इसको जोड़कर ऐसे बना सकते हैं ना। ये ये क्या है बेटा, ये एक पैटर्न बनता है, इसे कॉन्स्टेलेशन कहते हैं। तो ये इक्विडिस्टेंस नहीं हो सकते, याद रखिएगा। हाँ जी, कोई जरूरी नहीं है, पैटर्न है लेकिन may not be equidistance from the earth. हाँ जी, so they can not be equidistance. हाँ जी, राइट आंसर इज बी, शाबाश। हुक्स लॉ, इलास्टिसिटी, फिजिक्स का क्वेश्चन है। Hooke's law is valid for 85 देखिएगा, only proportion region of the stress strain curve, entire stress strain curve, entire elastic region of the stress strain curve, elastic as well as plastic region of the stress strain curve. हाँ जी, हाँ जी, जल्दी बताइएगा। तो इलास्टिक एंड प्लास्टिक तो होता नहीं है, ये तो गलत है, ठीक है। तो बेटा क्या होता है कि जैसे कि आप किसी चीज के ऊपर जो है कुछ बोझ डालें और बोझ को जब हटा लें तो वो चीज ऑटोमेटिकली अपने असली पोजीशन में आ जाए। हाँ जी, ओके, बिल्कुल सही है। तो Hooke's law is valid for only proportional region of the stress strain curve, याद रखिएगा। राइट आंसर इज ए। 85 का राइट आंसर ए है बच्चों, हाँ जी ए। Proteins and minerals, which of the following statement regarding histone proteins is correct? Question number 86, histone. Histones are proteins that are present in mitochondrial membrane. Histones are the proteins that are present in nucleus in association with DNA. Histones are protein associated with lipids in the, uh, cytosol. Histones are protein associated with carbohydrates in the cytosol. जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बहुत बढ़िया, जल्दी बताओ। तो हिस्टोन्स, हिस्टोन्स आपको मालूम है proteins that are present in the nucleus in association with DNA, it is known as histones. Question number 86 का राइट आंसर बी है, शाबाश। Blood, which of the following statement regarding hemoglobin is correct? 87, hemoglobin present in RBC can carry only oxygen but not carbon dioxide. Hemoglobin of RBC can carry both oxygen carbon dioxide. Hemoglobin of RBC can carry only carbon dioxide. Hemoglobin is the is only used for blood clotting and not for carrying gases. जल्दी बताओ। तो हीमोग्लोबिन, हाँ जी हीमोग्लोबिन आपको मालूम ही होगा, बहुत ही बढ़िया, हाँ जी हीमोग्लोबिन अक्सर होता नहीं है जब लोग कमजोर हो जाते हैं हीमोग्लोबिन बहुत कम हो जाता है उनका, जल्दी बताओ। सो हीमोग्लोबिन ऑफ आरबीसी ये वो होता है जो बेटा कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन जो दोनों को कैरी कर सकता है। राइट आंसर बी है। 87 का right answer is B. Optics, which of the following is the correct sequence of passage of light in a compound microscope? ओए होए 88। Condenser, objective lens, eyepiece, body tube. Objective lens, condenser, body tube, eyepiece. Uh, condenser, objective lens, body tube, eyepiece, eyepiece, objective lens, body tube, mirror. तो भैया देखो आई पीस तो अंत में आएगा, जाहिर सी बात है, तो आई पीस तो अंत में आएगा ना, ये तो बिल्कुल गलत हो गया, ठीक है, हाँ जी, तो ये तो सही दिख रहा है, ये भी सही दिख रहा है, ये भी गलत है, अब इन दोनों में से होगा, ठीक है, हाँ जी। So objective lens, condenser, body tube, eyepiece. तो पहले कंडेंसर आएगा, फिर ऑब्जेक्टिव लेंस, फिर बॉडी ट्यूब और फिर आई पीस और फिर आंखें। बिल्कुल सही है, right answer will be C. हाँ जी।
सी हो जाएगा भैया, सी। तो आप देख सकते हैं, ठीक है, हाँ जी। Urinary, urinary system, which of the following statements correct? Urea is produced in liver, urea is produced in blood, urea is produced from digestion of starch, urea is produced in lungs and kidneys. जल्दी बताओ, यूरिया, यूरिया के बारे में आपने सुना होगा, हाँ जी, हम्म, स्टेटमेंट इज करेक्ट। देखो यहां पर पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट सही है। Urea is produced in liver, urea is produced in blood, urea is produced from digestion of starch, urea is produced in lung and kidney. तो बेटा यूरिया जो है it is produced in liver, बिल्कुल सही है। 89 का राइट आंसर ए हो जाएगा। ए, अरे यार A is the right answer. तो liver is the complex organ, performs over 500 different function, controls amino acid concentrated destruction in the body, urea is produced in the liver and metabolism amino acid. अब देखो लास्ट क्वेश्चन है, which of the following river valleys of India is under the influence of intensive gully erosion? ओए होए होए होए, गली इरोजन किसमें होता है? बहुत ही आसान है। गली इरोजन देखा नहीं है बेटा? ये पहाड़ हैं, ये पहाड़ों को नदियां जो हैं काट देती हैं और यहीं पर जो है बेटा, हाँ जी, बीहड़ बन जाते हैं और बीहड़ों में जो है पान सिंह तोमर, हाँ जी, बागी घूमते हैं। तो आपने देखा होगा गली इरोजन, पहाड़ों के बीच बीच में से कटाई है, जिसमें बेटा नेचुरल जो है छुपने के रास्ते बन जाते हैं, जहां पर चंबल के डाकू बहुत मशहूर हैं। हाँ जी, चंबल राइट आंसर बी है। तो गली इरोजन जो है चंबल इज वेरी फेमस। हाँ जी, तो गली इरोजन जो है बेटा चंबल रिवर में बहुत ही मशहूर है। तो ये हो गया भाई साहब आज के 30 क्वेश्चन। कैसा रहा जल्दी बताइएगा, कैसा रहा आज का काम? पान सिंह तोमर बहुत अच्छे भाई साहब। एक बात, सारे लोग लाइक बटन जरूर दबाएं अगर क्लास अच्छी लगी है तो। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया बेटा। डाकू मत बोलो, बागी बोलो, बागी। कहता है नहीं पिक्चर में पान सिंह तोमर, डाकू नहीं साहब, बागी। डाकू तो पार्लियामेंट में बैठे हैं, ऐसा कहता था ना वो। हाँ जी, बीहड़ में तो बागी हुए हैं। चंबल बेटा मध्य प्रदेश। शानदार है, जबरदस्त है और जिंदाबाद है, लेकिन हम अपने टारगेट से रह गए हैं पीछे। 19 मार्क्स कितना है जरा बताना भैया, टारगेट आज पूरा नहीं हुआ हमारा। बहुत बढ़िया। तो भाई साहब 15 सितंबर से हमारा बैच आ रहा है, expedition CDS OTA crash course. इसमें डॉक्टर मिस सिसोदिया इंग्लिश, मैं इसमें geography, history, economy, current affairs, Vishal sir polity, Reshma ma'am science और सुजीत सर मैथ्स पढ़ा रहे हैं। ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट लास्ट बैच है। ये 15 सितंबर से 12 नवंबर के बीच ये बैच चलेगा, ठीक है।
और आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, कुछ सिर्फ रिवीजन करना है एक महीने, एक बार में पेपर निकालोगे तीन महीने, दो बार में निकालोगे छह महीने, आराम से तैयारी करो बारह महीने, क्योंकि सितंबर 2022 तक सारे पेपर हो जाएंगे, इसलिए कहूंगा बारह महीने का ले लो। और अगर ग्रेजुएशन में नए हो तो चौबीस महीने, क्योंकि बेटा आप 2023 में अगर पेपर देना चाहते हैं। मेरा कोड बस याद रखिएगा क्यू ए लाइफ, आपका काम हो गया। ये शाम को छह बजे आज प्रैक्टिस बैच में बहुत इंपॉर्टेंट, आज बेटा सिटीजनशिप पढ़ाने वाला हूं, और सिटीजनशिप में आप लोगों को बड़ी प्रॉब्लम होती है, जैसा कि आप बताते हैं बारह बजे चल ही रहा है और तीन बजे जो हम लोग वो भी करते हैं। हाँ जी, आ, आरीम साहा साहब, आप इसके लिए हमारे टेलीग्राम चैनल क्यू एन ए अकेडमी पे जुड़ जाएं, सारी जानकारी वहां बढ़िया मिल जाएगी आपको। कल हमारा CDS 1 2021 खत्म हो रहा, तो कल हमारा CDS 1 2021 खत्म हो जाएगा। और फ्राइडे को बारह बजे आप लोग के लिए एक बहुत तगड़ा सेशन लेके आ रहा हूं, how to ace general studies in sixty days, साठ दिनों में जनरल स्टडीज की तैयारी कैसे करें। अब आखिरी के साठ दिन हैं, तो आखिरी के साठ दिन में क्या करें, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू।